एक चर्चा करते हैं। ये डिबेट नहीं, लेकिन एक एक कोशिश है समझने की कि आज जो हुआ उसके मायने क्या हैं। गुरदीप सिंह सप्पल जी हैं Congress पार्टी से हमारे साथ, नीरजा चौधरी जी वरिष्ठ पत्रकार और विनोद अग्निहोत्री जी वरिष्ठ पत्रकार। आ, मैं एक बार फिर से दोहरा दूं, बहस नहीं है क्योंकि वो अनफेयर हो जाएगा। सप्पल जी हैं, बीजेपी कहेगी हमारा कोई प्रतिनिधित्व ही नहीं कर रहा, तो ये एक चर्चा है। सप्पल साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहता हूं दो चीजें। एक, अरविंद केजरीवाल जी ने पहले ही एक चुनौती दे दी उनकी पार्टी ने कि अध्यादेश पर आप समर्थन दें। अभी हमने थोड़ी देर पहले खड़गे जी का बयान भी सुना। मैं बस आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि जब सब दल अरविंद केजरीवाल का समर्थन कर रहे हैं उनकी पार्टी का, तो Congress जब सत्र है उसकी शुरुआत होने का इंतजार क्यों करने को कह रही है? आप भी साथ आ जाते।
संकेत जी, सबसे हम्म, सबसे पहले तो मैं आपके उस ओपनिंग कमेंट पे थोड़ा बोलना चाहूंगा जो आपने कहा ये लोग फिर से आ गए।
हाँ,
ये लोग आए नहीं है संकेत जी। ये जो पार्टीज आज चौदह बैठी थी, ये देश के करीब साठ करोड़ जनता का प्रतिनिधित्व करती हैं।
हाँ,
लगभग आधे मुल्क में हमारी सरकारें हैं। ये कहीं से आए नहीं है, ये देश में सरकारें चला रहे हैं और उसी जनता ने इनको जिताया है जिस जनता ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया है।
हम्म,
और बीजेपी के जो राज है, जो मोदी जी की नीतियां हैं, उससे जो देश परेशान है उसको फाइट करने के लिए ये आज राजनीतिक दल इकट्ठे हुए हैं। अब बात आ गई Aam Aadmi Party की। देखिए, Aam Aadmi Party में आज अरविंद केजरीवाल जी जिस तरह से उन्होंने आज मीटिंग के अंदर बिहेव किया, वो किसी एक बच्चे की तरह है जो कहता है कि मेरी थाली में पहले चांद ला दो, मेरे गिलास में पहले हाथी को उतार दो, तब मैं आगे खाना खाऊंगा। आज की जो मीटिंग थी वो अध्यादेश की थी नहीं। आज की मीटिंग थी कि 24 में जो दल भारतीय जनता पार्टी को हराना चाहते हैं वो इकट्ठे बैठ के तय करें कि उनको हराने के लिए हमको क्या तैयारी करनी है। और अरविंद केजरीवाल जी का इसके अंदर मुझे लगता है कोई भी आज उन्होंने क्लियर कर दिया है कि बीजेपी को हराने का उनकी नीयत नहीं है, वो केवल अपनी बात करना चाहते थे। और बात क्या करना चाहते थे कि अध्यादेश पे स्टैंड क्या हो। संकेत जी, आप भी जानते हैं, आपके दर्शक भी जानते हैं, हर राज्य, हर सत्र के अंदर, संसद के अंदर जो नेता विपक्ष हैं और Congress के अध्यक्ष हैं Mallikarjun Kharge जी, उनके कमरे में एक बैठक होती है सारी विपक्षी दलों की, और हर रोज होती है, और हर रोज Aam Aadmi Party के नेता उसमें शामिल होते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
तो ऐसा नहीं है कि Aam Aadmi Party और Congress इकट्ठे नहीं बैठती है। संसद में हर सत्र के अंदर हर रोज बैठते हैं और हर रोज मिलकर ये तय करते हैं कि इस बार किस इशू पे क्या स्टैंड लेना है।
ठीक,
तो ऐसी कौन सी बात हुई है, अरविंद केजरीवाल बताएं कि वो पार्लियामेंट का वेट नहीं करेंगे और वो एक शर्त रखेंगे कि मोदी जी की लड़ाई को हम कमजोर करने को तैयार हैं क्योंकि मेरी शर्त नहीं मानी जा रही है।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल जी उस व्यक्ति की तरह बिहेव कर रहे हैं जो कह रहे हैं कि सूरज की सारी धूप मेरे चेहरे पे आए, मेरे चेहरे को उजला देखे, बाकी दुनिया से मुझे मतलब नहीं है।
हम्म।
आज की बैठक को, आज, आज Congress अध्यक्ष ने बैठक में इस बात को उठाया भी और बताया कि आज की बैठक को खराब करने के लिए कल से ही बयान आने शुरू हो गए थे।
हम्म।
और Congress पार्टी चूंकि एक हम जिम्मेवार दल हैं, हमने कल भी उस पर रिएक्ट नहीं किया था। हम विश्वास कर रहे थे कि आज अरविंद केजरीवाल जी और उनकी पार्टी मोदी जी को हराने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए जो योजना बन रही है उसमें शामिल होगी, वो उसमें शामिल नहीं हुए।
ठीक है, यहां पर यहां पर जी सपल साहब, यहां पर यह भी जिक्र करना बहुत जरूरी है और जरा विनोद अग्निहोत्री जी और नीरजा चौधरी जी का भी मत इस पर जान लें। नीरजा जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहता हूं। ये एक इरिटेंट की तरह जरूर देखा जाएगा कि विपक्षी एकता में दरार। अब देखिए, आप जैसे बीजेपी की तरफ से बयान दिया जा रहा है, एक और नड्डा जी का बयान आया जिसमें उनका ये कहना है कि ये सारे समाजवादी उसी पार्टी के साथ जा करके बैठक कर रहे हैं जिसने 1975 में इनको जेल भेजा। आ, लेकिन आपको लगता है कि ये जो विपक्षी एकता का आज एक दृश्य हमने देखा है, ये केजरीवाल और उनकी पार्टी द्वारा किए गए बातों से कहीं ज्यादा अहमियत रखता है? ये this meeting is beyond Kejriwal, मतलब उसके आगे आप देखिए बहुत सारे ऐसे दलों का यहां आ जाना, मैं नहीं समझता 2014 से के बाद से इतनी बड़ी पहल विपक्षी एकता के लिए हुई है।
आप सही कह रहे हैं कि पहले भी पहल हुई है, फोटो अपॉर्चुनिटीज हुई हैं, फोटो लिए गए हैं, लेकिन कुछ ठोस उसमें से निकला नहीं था। लेकिन आज की बैठक मैं भी मानती हूँ उससे ज्यादा सीरियस थी और उसमें एक डिटर्मिनेशन था कि प्रॉब्लम्स तो आएंगी, प्रॉब्लम्स बहुत होंगी, ऑपोजिशन इतनी पार्टियों का इकट्ठा हो जाना एक प्लेटफॉर्म पे और वन ऑन वन कॉन्टेस्ट की चेष्टा करना, ये बहुत बड़ी चीज है। केजरीवाल का, का जो किस्सा है, केजरीवाल जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि भाई जो सरकार ने ऑर्डिनेंस लाने लाई है और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को अनडू करने की बात है, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन का सवाल उठता है और हर नेता के पास जाके वो रीजनल लीडर्स के पास जाके वो मिले हैं। अब जिस तरीके से उन्होंने कहा है, जैसे कि बंदूक रखते हैं ना, या आप ये नहीं करेंगे तो हम यूनिटी में शामिल नहीं होंगे, ये चीजें कही जाती हैं बंद कमरों के, बंद दरवाजों के पीछे कही जाती हैं, अगर बार्गेनिंग हार्ड करनी है तो भी। इस तरह से ओपनली आ जाना, वो भी इतनी अहम बैठक हो रही है, बहुत लोगों को ये अच्छा नहीं लगा है।
आई होप ये सल्टा दिया जाएगा अगले दिनों में। और Congress का भी ये कहना, Congress के अंदर विरोधाभास है, उसका दिल्ली और पंजाब का यूनिट नहीं चाह रहा है कि आ, उनके साथ आ, बात हो, क्योंकि वो कमजोर हो जाएंगे वहां।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। विनोद जी, मैं आपके पास आना चाहता हूं और आपको लगता है आगे चल के विपक्षी एकता की ये जो पहल हुई है इसमें, जी सपल जी मैं आऊंगा आपके पास, अभी आता हूं, एक सेकंड जरा विनोद जी से पूछ लें। आपको नहीं लगता है कि आगे चल के एक चुनौती बड़ी पहल हो गई और ये निरंतर होगी, अब जैसे अगली मीटिंग शिमला में, तो वहां पर एक पूरा प्रयास ये होना चाहिए, जैसे कि मायावती ने कहा कि दिल से हाथ से हाथ मिला लेंगे लेकिन दिल से दिल का क्या होगा, तो आपको लगता है कि वो एक, एक बड़ा चैलेंज होगा? और ये जो ये एक जटिल त्रिकोण है केजरीवाल, ममता और केसीआर का, इसको आप रिझा ले जाएं और उसके बाद इसमें और लोगों को लाएं जो कि नॉन बीजेपी पार्टीज हैं।
नहीं देखिए, चुनौती तो है, लेकिन जैसा कि नीरजा जी ने भी कहा और मैं भी सहमत हूं कि आज की जो मीटिंग है एक बहुत बड़ा माइलस्टोन आप मान सकते हैं। ये जो इमारत बनती है उसकी बुनियाद है, आज बुनियाद हुई है, कलश पूजन हुआ है और इमारत इसके बाद बनेगी।
हम्म।
अब शिमला की बैठक इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण होगी क्योंकि उसमें वो चीजें तय होंगी कि कॉमन एजेंडा क्या होगा, कन्वीनर कौन होगा और कैसे जो है इस दायरे को और बढ़ाया जाए, या जो लोग रूठ रहे हैं उनको उसको पहले मनाया जाए, जिसे अरविंद केजरीवाल का मुद्दा है। ममता जी ने तो आज बहुत जिम्मेदारी से व्यवहार किया है। देखिए, ममता जी ने उस तरह का व्यवहार नहीं किया जैसे केजरीवाल जी ने किया। केजरीवाल जी की मांग बिल्कुल सही है, उसमें कोई, क्योंकि Congress ने ही इस बात को हमेशा, Rahul Gandhi जी ने देश में विदेश में हर जगह कहा है कि संविधान खतरे में है, संस्थाएं खतरे में है, संघवाद खतरे में है और देश में लोकतंत्र खतरे में है, उसको बचाना है। तो ऐसे में एक ऐसा अध्यादेश जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट रहा है, उस पर Congress जो है और जो संघवाद के लिए बड़ी चुनौती बन सकता है, उस पर Congress का रुख वो जानना चाहते हैं। तो मुझे लगता है, लेकिन जो नीरजा जी ने कहा, तरीका ये नहीं है। तरीका इसलिए नहीं है ये कि बैठक को इसके साथ जोड़ देना या विपक्षी एकता की एक कंडीशन रख देना, वो उचित नहीं। हाँ, जब आप बैठे साथ में, जैसे आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में होना चाहिए था, उसके बाद आप, उसके बाद तमाम बैक चैनल तरीके हो सकते हैं कि भाई इस पर Congress को तैयार करिए। और Congress भी जिम्मेदार पार्टी,
तो आपको लगता है उनकी जो पूरी अप्रोच थी वो एक संकरी सोच का परिचय दे रहा था?
वो कहीं ना कहीं Congress को एक तरह से डाउनग्रेड करने की बात लग रही है। जैसे वो Congress को ये आईना दिखाने के लिए, देखिए ये जो है बीजेपी के साथ मिल जाएंगे, मोदी जी के साथ मिल जाएंगे। ये जो दिक्कत है Congress और Aam Aadmi Party के बीच में, दोनों एक दूसरे के ऊपर ये आरोप लगाते हैं कि वो बीजेपी के साथ मिले हुए हैं, वो मोदी जी के साथ मिले हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। और आपको लगता है ये बड़ा मुश्किल होगा आगे चल के इसको सॉल्व?
ये जो ज्यादा
मैं गुरदीप जी से सवाल पूछता हूं। गुरदीप जी, मुझे आप ये बताइए कि प्रैक्टिकली क्या ये जो आ, मिलन है, ये जो मुलाकातें हैं, इसमें आप ये देख पा रहे हैं कि एक खुले दिल से, साफ दिल से बड़ी चर्चा, एक सीट पर एक विपक्ष का उम्मीदवार, ये आगे और हो सकता है? दिल से दिल मिलाने वाली जो बात है वो हो सकती है।
देखिए, बात दिल की नहीं आती है, ये राजनीति है, राजनीति के अंदर चुनौती पेश करनी है।
हम्म
आज बैठक के अंदर भी, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बाकायदा कहा गया कि पूरे देश में एक फॉर्मूला नहीं आएगा, स्टेट बाय स्टेट अलग अलग फॉर्मूले आएंगे। बहुत बड़ा देश है, बहुत विशाल देश है, और जैसा अग्निहोत्री जी ने कहा, आज उसकी बुनियाद रखी गई।
हम्म
आपत्ति इस बात की है कि बुनियाद में तेजाब कोई नहीं डालता है, किसी पेड़ की जड़ में मट्ठा नहीं डाला जाता है। आज Aam Aadmi Party ने इस बुनियाद में तेजाब डालने का काम किया, और वो काम कैसे किया? जैसे नीरज जी ने कहा, वो आज हमारे एक लीडर ने मीटिंग में भी बोला कि आप गन पॉइंट पे आप चाहते हैं कि हम समर्थन करें ना करें।
हम्म
गन पॉइंट पे कभी क्या पॉलिटिकल नेगोशिएशंस होते हैं दुनिया के अंदर?
हम्म
आज अभी आपने उनके प्रवक्ता का दिखाया कि Congress सफाई नहीं दे रही है। क्या Congress पे कोई आरोप है? Congress सत्ता में बैठी है, Congress अध्यादेश लाई है, Congress को सफाई देनी है, Congress का समर्थन चाहिए आपको। सच ये है कि अरविंद केजरीवाल जी इस पूरे मामले के अंदर केवल एक इशू ढूंढ के देश भर में घूम रहे थे, और आज Congress अध्यक्ष ने संकेत जी मीटिंग में बताया कि यहां तक कि जो चिट्ठी लिखी थी उन्होंने Congress अध्यक्ष को अरविंद केजरीवाल जी ने, वो चिट्ठी साइंड भी नहीं थी, उसमें नाम भी नहीं लिखा, एक फोटोकॉपी एक जनरल लेटर की भेज दी, प्रिंट आउट की फोटोकॉपी।
हम्म
क्या इस तरह से समर्थन मांगे जाते हैं देश के अंदर? क्या इस तरह से मीटिंग्स कंडक्ट होती है जैसे आज हुई है? एक बचकाना हरकत इस देश में हुई है आज, जबकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज बड़ी जिम्मेवारी से, और इसलिए आप देखिए कि उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, सारी पार्टी एक थी, एक टीम वर्क देश ने देखा है। और अगर इस टीम वर्क में कोई जुड़ना चाहता है उसका स्वागत है, और जो नहीं जुड़ना चाहता है तो देश के सामने है कि वो बीजेपी से लड़ना चाहते हैं कि नहीं।
जी
जहां तक रही बात बीजेपी के साथ मिले होने की, जो कल उन्होंने प्रोवोक किया हमको, बाकायदा ऑफिशियल बयान देकर कहा कि Congress बीजेपी के अंदर साठगांठ है। इस देश के अंदर कोई व्यक्ति जो पॉलिटिकल समझ नहीं भी रखता है वो आज ये नहीं मान सकता है कि Rahul Gandhi और Mallikarjun Kharge की Congress बीजेपी से मिल जाएगी।
हाँ। ठीक है,
वो ये मान ही नहीं सकता है, क्योंकि पूरी लड़ाई Congress पार्टी की, Rahul Gandhi की और Congress अध्यक्ष की आरएसएस के खिलाफ है।
ठीक है, लेकिन अब देखिए, क्योंकि यहां यहां एक एक साझा विपक्ष बनाने की जो बात है, ऑपोजिशन यूनिटी की बात है, उसमें अब अगली मीटिंग होगी और उसके लिए जो आ, आ, अच्छी चीजें जो निकली, अच्छे पहलू निकले वो भी, और जो चुनौतियां निकली हैं उनका भी सामना, ये दोनों ही चीज के लिए एक नींव तैयार है।
जो मिल सकते हैं वो सामने है।
आपका एक फाउंडेशन आज बिहार में रख दिया गया है। जैसे कि हम दोबारा दोहरा रहे हैं, ये अब तक की सबसे बड़ी पहल है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आप तीनों का बहुत बहुत धन्यवाद।